Hello my dear students, आज हम करेंगे वर्कशीट नमबर 135 जो की है दिनांग 18 दिसंबर 2020 के लिए आज की वर्कशीट का सब्जिक्ट है Mathematics और यह वर्कशीट है Class 5 के लिए यहां आप अपना सेक्शन लिख देंगे, यहां अपना नाम और यहां अपने टीचर का नाम और आज की वर्कशीट का नाम है सर्थियों की तयारी 2 एक और वर्कशीट हमने की थी जिसका नाम था सर्तियों की तयारी 1 और यह उसी से आगे बढ़ते हुए अगली वर्कशीट है जो की है डिविजन के बारे में आज हम भाग करना सीखेंगे आप पहले भी भाग करना जानते हैं आपने फोर्थ क्लास में भी किया होगा तो चलिए देखते हैं आज कौन-कौन से अलग-अलग तरीके हमें बताए गए है हमने सर्दियों की तैयारी बर्कशीट में पढ़ा था कि रेश्मा के परिवार वाले स्वेटर, मास्क, दस्ताने आधी बनाने का काम करते हैं वे उस सामान को अलग-अलग पैकेटों में पैक करके दुकान पर भिजवाते हैं रेश्मा की मम्मी ने रेश्मा को हिसाब लगाने को कहा है कि उन्हें मास्क वे स्वेटर पैक करने के लिए कितने पैकिट लाने होंगे वे एक पैकिट में पांच चीजे पैक करते हैं तो बच्चों हमने पिछली वक्षीट में रेश्मा के परिवार के बारे में पढ़ा था कि वो क्या काम करते हैं वो स्वेटर, मास्क, दस्ताने, आधी चीज़े बनाते हैं और फिर उन्हें वो मार्केट में भिजवाते हैं कैसे पैकेटों में उन्हें पैक करके अब रेश्मा की मम्मी ने रेश्मा को एक काम दिया कि उसे पता लगाना है कि उन्हें कितने पैकेट चाहिए होंगे अगर एक पैकेट में पांच चीजे वो पैक करते हैं तो रेश्मा सोचने लगी कि मम्मी ने 65 स्वेटर बनाए है कितने 65 स्वेटर जिन्हें पैक करके दुकान पर भेजना है एक packet में 5 sweater रखने हैं तो उन्हें कितने packet लाने होंगे अभी बताया था कि एक packet में 5 चीज़े आती है मतलब एक packet में रेश्मा 5 sweater रख सकती है और इसी तरह से हर packet में 5-5 sweater रखकर उसे कुल 65 sweater पैक करने है तो अब देखते हैं, रेश्मा ने किस तरीके से हिसाब लगाया, ये है रेश्मा का तरीका, 65 को उसने 50 प्लस 15 करके लिखा, आप ऐसे लिख सकते हैं ना बच्चों, 65 को हम 60, sorry, 50 प्लस 15 लिख सकते हैं, इन्हें जोडेंगे तो 65 ही आएगा, तो हमने इस तरीके से लिख दिया, रेश्मा ने 50 मास्क पैक करने के लिए 10 पैकेट चाहिए होंगे, 15 मास्क पैक करने के लिए 5 जमा 5 जमा 5 तीन पैकेट चाहिए होंगे, तो कुल मिला कर 10 जमा 3 बराबर 13 पैकेट चाहिए, तो बच्चों उसने क्या किया देखो, उसने देखा कि 65 को क्या लिख सकते हैं, 50 प्लस 15, अब आप देखो कि जो ये 50 वैटर हैं, इनको पैक करने के लिए चाहिए 10 पैकेट, एक पैकेट में कितने चीज़े आएंगी, 5 तो ये 50 आजाएंगी 10 पैकेट में, फिर रेश्मा ने सोचा कि जो ये बाकी 15 हैं, इन्हें पैक करने के लिए और कितने पैकेट हों 10 और 3 कुल मिला करो गए 13 पैकेट, तो इस तरह से रेश्मा ने हिसाब लगाया, 65 को इस तरह से लिख दिया, फिर उसने 50 का सोचा, फिर 15 का सोचा, इस तरह से वो अपना हिसाब लगा पाई, कि कितने पैकेट चाहिए, अब आपका तरीका भी यही था या अलग, अपने तर ना है, तो बच्चों, हम इसको एक और तरीके से कैसे कर सकते हैं, सीधा, भाग करके भी कर सकते हैं, 65 को 5 से हम डिवाइड कर देंगे, कैसे डिवाइड करेंगे, देखो, तो बच्चों, 65 को हम लिखेंगे अंदर, और 5 को लिखेंगे, यहाँ पर बाहर, अब आपको क्या क 65 की ये पहली डिजिट देखो कितना है ये 6 अब आपको 5 का टेबल पढ़ना है क्या 5 के टेबल में 6 आता है नहीं आता अब आपको सूचना है कि 6 से कम 5 के टेबल में क्या आता है तो हम जानते हैं 6 से कम 5 के टेबल में आता है 5 5 बंजा 5 तो 5 आता है तो हम 6 के नीचे क्या लिखेंगे 5 लिखेंगे और कितने पे जाता है 1 पे 5 बंजा 5 तो यहां हम लिख देंगे 1 और यहां पर 5 अब हमारा next step क्या है हम 6 में से 5 को माइनस कर देंगे 6 में से आप 5 को घटाएंगे तो क्या आएगा 1 को हम यहां लिखेंगे अब बच्चों अगला step है अगली डिजिट पर जाना 65 की next डिजिट है 5 अब इसको हमें नीचे उतारना है जहां हमारा 1 आया था उसके साथ हम 5 लिख देंगे यहां से नीचे उतार कर यहां 5 लिख देंगे अब हम फिर से क्या करेंगे हम देखेंगे क्या 15 5 के टेबल में आता है तो हम 5 का टेबल जानते हैं और हमने पाया कि 5 3,015 तो यहां तो हम 3 लिख देंगे और 15 के नीचे 15 लिख देंगे क्योंकि ये पूरा पूरा जाता है अब इसको आप घटाएंगे तो क्या आएगा 15 में से 15 माइनस करो आएगा 0 या फिर आप यहाँ पर क्रोज भी लगा सकते है ये हो गया बच्चों डिवाइड और हमारा अंसर आया 13 देखो रेश्मा का अंसर भी 13 आया था और इस तरीके से भी हमारा अंसर आया 13 13 कुल मिला कर 13 पैकेट चाहिए तो बच्चों इस तरह से भाग करके भी हम अपना उतर निकाल सकते हैं अब चलेंगे आगे रेश्मा का तरीका देख कर भाईया बोले रेश्मा तुम्हारा तरीका भी सही है लेकिन मैं तुम्हें दूसरा तरीका पताता हूँ आओ हम भी रेश्मा के साथ भाग डिवाइड करने का नया तरीका सीखें अब रेश्मा के भाईया ने उसे एक तरीका बताया यह इसी तरह से उत्तर निकालने का तो देखो रेश्मा का तरीका हम देख चुके एक तरीका हमने ये वाला भाग देखा अब देखेंगे रेश्मा के भाईया का तरीका उन्होंने बच्चों क्या किया जैसे 65 यहां लिखा और उसे भाग करेंगे हम 5 से तो उन्होंने 5 का टेबल बढ़ा कब तक 10 तक 5 10s are 50 नीचे लिख दिया 65 के नीचे 50 अब आप 65 में से 50 को माइनस करो और यहां लिखो कितना आया इस में से हम माइनस करेंगे तो आएगा 15 अब क्या किया अब देखा कि क्या 15 5 के टेबल में आता है तो कितने पे आता है यह आता है 3 पे तो यहां पर प्लस करके 5 तरीजा यहां 15 के नीचे 15 लिख दिया और फिर 15 में से 15 को जब घटाया तो आउनसर यहां पर आया रिमेंडर 0 और आप देखो हमारा आउनसर क्या आया 10 जमा 3 13 तो यह भी एक तरीका है 65 को जब हम 50 प्लस 15 लिख सकते हैं तो देखा कि जो यह 50 है 5 के टेबल में कितने पर जाएगा तो यह हमने 10 से यहां 50 किया फिर माइनस किया फिर 15 को 5 तरीजा 15 किया और आंसर आ गया तो बचों आप जिस भी तरीके से करना चाहें उस तरीके से आप कर सकते हैं अब एक भरे दी गई जानकारी को भी पढ़ते हैं यहां हमें 65 को 5 से भाग करना है है ना 65 को 5 से भाग करना है इससे हम 50 जमा 15 को 5 से भाग करना भी कह सकते हैं पहले चरन में हम 50 को 5 से भाग करेंगे ऐसा करने पर हमारे पास 6 पंदरा बचता है तो बच्चों हमने अभी यहां देखा था कितना बचा था 15 दूसरे चरन में हम 15 को 5 से भाग करेंगे ऐसा करने पर हमारे पास 0 6 बचता है अते हमें 10 जमातीन 13 पैकेटों की आविशक्ता होगी अब भाया ने इसी तरहे ये तरीका भी बताया इस वाले में क्या किया 65 को लिखा 60 plus 5 इस वाले में कैसे किया था इस वाले में 65 को 50 plus 15 किया था बस इसी चीज़ का फरक है बाकी तरीका तो वही है तो बच्चों अगर 60 किया है तो हम देखेंगे पहले कि 5 के पहाड़े में 60 कितने पर जाता है तो हम देखेंगे जब हम 5 का पहाड़ा 12 तक पढ़ेंगे तो आएगा 60 तो 65 के नीचे हमने लिख दिया 60 और 12 पर जाएगा तो यहां लिख दिया 12 अब इसको गटाओ तो आया यहां 5 अब यह देखेंगे जो 5 है वो 5 के पहाड़े में कब आता है एक पर आता है तो 5 वन जार 5 और अब माइनस करेंगे तो 0 बचेगा तो इस तरह से भी हमारा अंसर क्या आया 12 जमा एक बराबर 13 13 ही उत्तर आएगा आप 65 को 60 जमा 5 भी लिख सकते हैं पहले चरन में हमें 60 को 5 से भाग करना होगा ऐसा करने के लिए हम 5 का पाड़ा तब तक पढ़ेंगे जब तक हम 60 या 60 के नजदीक ना आ जाए अब हमारे पास 5 6 बचता है दूसरे चरन में हम 5 को 5 से भाग देंगे और 0 6 बचेगा अते हमें 12 जमा एक बराबर 13 पैकेटों की आविश्यक्ता होगी तो बच्चों ये सभी तरीके हैं जो अभी हमने पढ़े इसमें था रेश्मा का तरीका जिसमें उसने 60 को और 65 को पचास जमा पंद्रा करके किया था इस तरीके से है ना उसके बाद भाईया ने दो तरीके बताए इनमें बस इतना फ़रक था कि 60 पैसेट को पचास जमा पंद्रा लिखा इसमें पैसेट को 60 जमा 5 लिखा अब हम बढ़ते हैं आगे भाईया ने रेश्मा से पुछा कि यदि हम 6 लोग मिलकर दिसंबर के महीने में 9,588,9,588 रुपे का काम करती है और सभी ने बराबर काम किया है एक व्यक्ती ने कितने रुपे का काम किया होगा भाईया के तरीके से भाग डिवाइट को पूरा करने का प्रयास कीजिए तो ये रेश्मा का तरीका है और ये भाईया का तरीका है रेश्मा का तरीका आपको पूरा करके बताया गया है और ये वाला तरीका आपको पूरा करना है तो बच्चों पहले देखते हैं कि रेश्मा ने कैसे निकाला हमें कितने रुपे बाटने है? 9,588 बच्चों जब हमें किसी चीज को बराबर बराबर हिस्सों में बाटना होता है तो हम डिवाइड का इस्तेमाल करते हैं देखो जैसे यहां पर हमें 65 स्वेटर को अलग-अलग पैकेट्स में बाटना है ना तो हमने डिवाइड किया यहां पर हमें जितने रुपे हैं उनको बराबर बराबर 6 लोगों में बाटना है इसलिए यहां हम Divide का इस्तेमाल कर रहे हैं Divide को हिंदी में क्या कहते हैं भाग मतलब बराबर भागों में उन्हें बाटना है तो बच्चों देखते हैं रेश्मा ने कैसे निकाला देखो रेश्मा ने सबसे पहले क्या किया कि 9588 को कैसे लिखा 3000 जमा 3000 जमा 540 और जमा 48 अब देखा रेश्मा ने कि जो ये 3000 है वो 6 के पाड़े में कहां बढ़ाएगा तो जब हम 6 का पहौड़ा 500 तक बढ़ेंगे तब आएगा 3000 तो रेश्मा ने 9588 के नीचे लिखा 3000 और फिर इसको घटा दिया फिर आया 6588 अब फिर से रेश्मा ने देखा कि 6 के पहाड़े को जब हम 500 तक पढ़ेंगे तो फिर से आया 3000 और उसके बाद इसमें से इसे घटाया और फिर आया 3588 अब फिर से एक बार और ऐसा किया और 3000 को 3588 में से घटाया फिर बच्चों रेश्मा ने 6 का पहाड़ा 540 तक पढ़ा तो आया यहां पर 90 और यहां 540 घटाने पर आया 48 और 6 की टेबल में 48 आता है 8 पर और फिर लास्ट में बचा 0 तो इस तरह है रेश्मा ने किया और उसका उत्तर आया इन सब को जब हम जोड देंगे और बच्चों जो यह भाईया का तरीका है इसमें उन्होंने क्या किया कि 6000 के पहाड़े को 1000 तक पढ़ा और आया 6000 फिर 9588 में से इसे गटा दिया इसे हम अलग पेच पर करके देखते हैं यह देखो बच्चों इसके बाद फिर 6 के पहाड़े को 3000 तक पढ़ा और यह गया 500 पर तो बच्चों इसी तरह फिर हम घटा देंगे उसके बाद 6 के पहाड़े को 90 तक पढ़ेंगे तो आएगा 540 और फिर घटाने पर यह आएगा 48 फिर 6 के पहाड़े को जब 8 तक पढ़ेंगे तो 48 ही आएगा और लास्ट में आएगा 0 तो हमारा जो फाइनल आंसर आएगा वो इनको जोडने के बाद आएगा 1000 जमा 500 जमा 90 जमा 8 तो कितना आया 1598 तो एक व्यक्ति ने 1598 रुपे का काम किया होगा तो इस तरह से जब हमने 9588 को 6 लोगों में बाटा तो आया हमारा ये उत्तर इस तरह से आप येवाला कुश्शन करेंगे अब चलते हैं आगे अब हम ये वाला कुश्शन करेंगे भाईया ने रेशमा को अब मास्क पैक करने का हिसाब लगाने को कहा आप भी रेश्मा के साथ पता लगाए कि यदि एक पैकिट में पांच मास्क पैक होते हैं तो 125 मास्क पैक करने के लिए कितने पैकिट चाहिए होंगे मतलब बच्चों हमें 125 मास्क को 5-5 में क्या करना है डिवाइड करना है कि 5-5 के कितने पैकिट होंगे तो ये करने के लिए हम क्या करेंगे 125 को 5 से भाग करेंगे तो बच्चों ये हम करेंगे इस वाले तरीके से जो हमने स्टार्टिंग में किया था तो बच्चों इसमें हमें क्या करना होता है आप अच्छे से इसे सीखेंगे आप सबसे पहले 125 की पहली डिजिट देखें ये 1 अब बच्चों आपको देखना है कि जो 5 है वो 1 से बड़ा है तो बच्चों हम इसको क्या करेंगे 1 से आगे भड़ते हुए 1 और डिजिट लेंगे मतलब 12 ऐसा क्यों किया क्योंकि बच्चों ये 1 5 से छोटा है तो अभी हमारा काम नहीं चलेगा हमें 1 को डिजिट लेनी पड़ेगी तो बच्चों अब हम देखेंगे अब हम 5 का पहाड़ा पढ़ेंगे कि क्या 5 के पहाड़े में 12 आता है और अगर नहीं आता तो 12 से कम क्या आता है तो हमने देखा कि जब हम 5 के पहाड़े को 2 तक पढ़ेंगे तो 10 आता है जो 12 से छोटा है तो बच्चों 12 के नीचे हम 10 लिखेंगे और फिर हम उसको गटाएंगे तो अब हमारे पास आएगा 2 तो हमारा ये 1 स्टैप हो गया है complete अब हमें क्या करना है अगली डेजिट जो बच गई है उसको नीचे उतारना है हमने नीचे उतार दिया अब बन गया 25 अब 25 देखो क्या 5 के पहाड़े में आता है हाँ बिल्कुल आता है 5 के पहाड़े को जब 5 तक पढ़ेंगे तो आएगा 25 अब 25 में उसे 25 गटाओ हमारे पास 0 6 बचा अब यह हमारा कोशन हो गया कंप्लीट और हमारा आंसर आया 25 बच्चों इस वाले तरीके में हम क्या करती है सबसे पहले एक डिजिट लेते है अगर यह इससे छोटी होती है तो हम अगली वाली भी ले लेते है फिर वही पांच का पहाड़ा देखा तो हमने देखा बारा तो नहीं आता तो हम दो पर गए फिर हमने इसे घटाया फिर अगली डिजिट उतारी और फिर से वही तरीका रिपीट किया कि पांच के टेबल में 25 देखा तो इस तरह से बच्चों आप ये कोश्चन करेंगे और हमारा आंसर क्या है 25 125 मास्क पैक करने के लिए 25 पैकेट चाहिए होंगे तो बच्चों अम चलेंगे हम अब भ्यास का समय अब आपको ये कोश्चन करने है डिवाइड के आपको इनकी प्रैक्टिस करनी है तो पहले आपको जरूर खुद करना है वीडियो में से ऐसे का ऐसा नहीं उतारना ठीक है तो एक बार हम एक देख लेते हैं बाकी आप खुद कर लेंगे इसमें हमें 867 को 3 से डिवाइड करना है सबसे पहले क्या करेंगे हम पहली डिजिट देखते हैं अब देखो 8 3 से बढ़ा है तो हमारा काम चल जाएगा अब देखो 8 क्या 3 के टेबल में आता है नहीं आता तो उससे कम देखो क्या आता है हम 3 का टेबल आता है हमें और हम जानते हैं 8 तो 3 के पहाड़े में नहीं आता बलकि 6 आता है कितने पे 2 पे तो 3 का पहाड़ा जब हमने 2 तक पढ़ा तो आया 6 अब हम 8 में से 6 को घटा देंगे कितना आएगा 2 अब 1 स्टेप कम्प्लीट अब हम नेक्स डिजिट लेंगे उसको नीचे उतारेंगे यहां आएगा 6 कितना बन गया 26 अब 3 का पहाड़ा पढ़ो 26 तो नहीं आता लेकिन 24 आता है कितने पे 8 पे अब 26 में से 24 घटाओ कितना आया 2 अब यह हमारा दूसरा स्टेप कम्प्लीट अब हम नेक्स डिजिट पे चलेंगे और उसको भी नीचे उतार देंगे यह बना 27 तीन का पहाड़ा जब हम 9 तक पढ़ते हैं तो आता है 27 और 27 में से 27 घटाएं तो आगया 0 यह कुश्चन कम्प्लीट आंसर क्या आया 289 तो बच्चो इस तरह से आप सारे कुश्चन करेंगे जहां पर पूरा पूरा नहीं जाएगा तो वहां पर 6 भी बचेगा जैसे यहां तो 0 बचा तो बच्चो ऐसे 5, 2, 3 कुछ भी बच सकता है ठीक है तो यहां तक आपका कुश्चन कम्प्लीट हो जाएगा तो बच्चो इसी तरह आप सारे कुश्चन करेंगे और फिर अपने आंस्वर्स वीडियो में से चेक कर लेंगे अब हम देखते हैं अभी भावकों के लिए सुझाओ बच्चो को किसी भी चीज को पैक करने के लिए कागच या कपड़े से बने थैलों का प्रियोग करने के लिए परिरित करें आप उनसे कागच के लिफाफे भी बनवा सकते हैं तो बच्चो आप जानते हैं क्या जानते हैं से नो टू प्लास्टिक और इसी लिए हमें कागच या कपड़े के बने थैलों का इस्तेमाल करना चाहिए और आप चाहें तो कागच के लिफाफे भी बना सकते हैं क्योंकि बच्चों हमें प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करना वो हमारे लिए हानिकारक है तो बच्चों आप ही अपनी वर्कशीट कीजी और अपने वर्टसब ग्रूप पर सेंड कीजी थैंक यू बच्चों आप नाइस देयां टेक केर